The initiation in the exam of RRB PO will decide कि आपका एग्जाम कैसा पूरा जाने वाला है। और इससे हमें एक लेसन जरूर सीख लेना चाहिए कि हमें पूरा आने वाले एग्जाम पे कैसे इंप्लीमेंट करना है। जैसे आज तीसरे अगस्त का जो एग्जाम हुआ, इससे यह सीखना बहुत जरूरी है कि कल जो चौथे अगस्त का एग्जाम है उसमें आप कैसे बेहतर कर सकते हो उनसे जिन्होंने एग्जाम दे दिया है, है ना। मैं इसीलिए ये बात बोल रहा हूं क्योंकि इनिशिएशन आपका जो एग्जाम में है ना, वो पूरा का पूरा डिसाइड कर देता है कि आप पूरा क्वेश्चन कितना सॉल्व कर सकते हो। जब एग्जाम में हम लोग अटेम्प्ट लेने बैठते हैं और पहला क्वेश्चन जो हम पिक करते हैं वो अगर काफी अच्छा क्वेश्चन पिक हो जाए जो कि आपसे with in a second solve हो जाए ना, तो फिर आप पूरा का पूरा कॉन्फिडेंट होकर सारे पेपर को बहुत अच्छा बना चले बना देते हो, क्योंकि आपके पास एक फ्लो मिल जाता है, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंट आ जाता है। लेकिन अगर पहला ही क्वेश्चन ऐसा निकल जाए, आपने जो अटेम्प्ट ले लिया जो कि नहीं बना, आपका वही मोरल डाउन, आपका वही कॉन्फिडेंट लूज हो जाता है और यह पूरा आपका डिसाइड कर देता है एग्जाम को कि आपने कितना इस एग्जाम में कितना स्कोर लाना है या कितना आपका नंबर ऑफ अटेम्प्ट होगा। इनिशियली अगर आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन सॉल्व हो जाता तो आप, मैं बोल सकता हूं गारंटीड कि आप मोर देन 55 एटलीस्ट आप अटेम्प्ट लेकर आते और आपका जो स्कोर होता वो बेहतर होता। तो आज के एग्जाम से ये जरूर सीख लो कि कल जो एग्जाम होता है, पहला सीक्वेंस रीजनिंग का दिख रहा है, उस रीजनिंग में आपका पहला अटेम्प्ट ऐसा क्वेश्चन होना चाहिए जो कि आपके देखते ही वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। और होता है, यही होता है my dear friends. अब एग्जाम से निकलने के बाद हमारे दिमाग में क्या चलता है, यार वो जो 10% वाला पजल था ना, जो कि तीसरे शिफ्ट में आया था या फिर चौथे शिफ्ट में आया था, वो मेरा काफी टाइम कंज्यूम कर गया। ऐसा क्यों आता है? या फिर वो जो डीआई था ना क्वांट में, वो मेरा काफी क्वेश्चन जो है टिपिकल था और मेरा टाइम कंज्यूम कर गया, बना भी नहीं, तो उसके कारण मेरा पूरा का पूरा क्वांट में बस 15 अटेम्प्ट हो पाया या 17 अटेम्प्ट हो पाया। ऐसा हमारे दिमाग में चलता है my dear friends exam से निकलने के बाद। जो क्वेश्चन नहीं बने, ये प्रीलिम्स है, prelims is all about the speed and the accuracy. जो क्वेश्चन एग्जाम में नहीं बने ना, उसको उसी टाइम पे छोड़ दो, आगे बढ़ जाओ, देख लो कि आपका टाइम, ऐसा नहीं कि आपने कोई पजल उठाया और वो 30 सेकंड में बन जाएगा, नहीं, संभव ही नहीं है। At least you have to provide one and half minute, ठीक है, उससे क्लियर हो जाएगा कि ये पजल आपसे सॉल्व होना है या नहीं होना है। एक मिनट में भी आपको एटलीस्ट ये पता चल जाता है कि ये सॉल्व हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, तो आप कंटिन्यू आगे बढ़ो, अदरवाइज उसको क्विट करो, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाओ। क्योंकि यहां पर खेला क्या हो रहा है, कि आप कितना टोटल नंबर ऑफ अटेम्प्ट ले पा रहे हो, वो भी विथ एक्यूरेसी। तो इससे आपका स्पीड डिसाइड होता है और स्पीड आपके पास है, आपने प्रैक्टिस भी उतना करा है, लेकिन या यार क्वेश्चन ऐसा हो जाता है ना कि वो आपको आगे बढ़ने नहीं देता, आपका अटेम्प्ट वहाँ पर कम हो जाता है। तो विथ स्मार्टनेस आपको यहाँ पर आगे बढ़ना पड़ेगा। ये नहीं कि यार ये क्वेश्चन हम पकड़ लिए हैं तो मतलब ये बना के ही निकलेंगे, ये आपके दिमाग में होना ही नहीं चाहिए। आपको वहाँ पर हार्डवर्क नहीं करना, आपको वहाँ पर स्मार्ट वर्क करना है। क्या हो गया, पाँच क्वेश्चन मतलब पाँच नंबर अगर एक पजल नहीं बन रहा है तो बाकी और तो है ना। तो वहाँ पर से इन चीजों को सीखते हुए कल का जो एग्जाम है my dear friends, उसको कुछ बेहतर बना दो, उसमें कुछ बेहतर स्कोर कर लो, क्योंकि एग्जाम से निकलने के बाद तो हमारे दिमाग में बहुत कुछ चलता है, लेकिन एग्जाम के टाइम पे हमारे दिमाग में ये कुछ नहीं चल पाता है। इन चीजों को आप तब इंप्लीमेंट कर पाओगे जब आप लगातार इस चीज का प्रैक्टिस करोगे। मॉक टेस्ट इसीलिए होता है, लेकिन फिर भी अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आज आप कुछ मॉक टेस्ट दो या फिर मॉक टेस्ट के बारे में भी सोचो। रिलैक्स, जो होना है आपने काफी अच्छा करा और जो होना है वो बेहतर ही होना है, क्योंकि एग्जाम जो है ना वो बस आप ये मान के चलो कि जितना प्रिपरेशन का लेवल आपका है उतना किसी और का नहीं, और जो क्वेश्चन आपको मिलेगा वो सारा का सारा आप सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि आपके पास वो कैपेसिटी है, आपके पास वो नॉलेज है my dear friends. तो मैं बेसिकली यही आज इस वीडियो में बताना भी चाह रहा था कि क्या हम लोग आज के इस एग्जाम से सीख कर कल के एग्जाम में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर इसमें कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पूछना। बाकी अगर कुछ बेहतर आपको सुझाव लगा हो मेरा तो शेयर कर देना अपने दोस्तों तक या फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर्स।